हलो गाइस कुछ दिनों पहले कलर्स टीवी के कुछ शोज की ओफ एर होने की खबरे सामने आई हैं जिसमें एक तक अपूर के कुछ समय पहले शुरू हुए शोज धरम पतनी, अगनी साक्षी और नागिन सिक्स जैसे बड़े शोज भी शामिल है कलर्स टीवी ने हाल ही में कुछ शोज को ओफ एर किया है जिसमें दुर्गा और चारू और ससुराल सिमर का सेजन टू जैसे बड़े शोज शामिल है तो चलिए अब जानते हैं कलर्स टीवी के कौन से शोज ओफ एर होने जा रही है अब कलर्स टीवी के तीन शोज ओडियन्स को कहने जा रहे हैं टाटा बाई बाई जी हाँ कलर्स टीवी के तीन शोज हो रहे हैं ओफ एर इसके पीछे का कारण है कम टियार्पी और नई कहानी जी हाँ चार नई कहानिया कलर्स टीवी पर दस्तक देने जा रहे हैं आपको भी बताते हैं इन चार नहीं कहानियों के बारे में शिवोहम शिवोहम कलर्स टीवी पर आने वाला नया माइथलोजिकल शो है जसमें भगवान शिव की कहानी देखने को मिलेगी चैनल ने इस शो का टीजर कुछ सबते पहले ही लॉंच किया है ये शो जून में दस्तक देने वाला है अभी तक शो के लिए डेक्टर को लेकर तो कोई इंफर्मिशन सामने नहीं आई है पर इतना जरूर है कि ये शो काफी दमदार है सुधिर शर्मा और सीमा सुधिर अपने प्रड़क्शन में एक नए शो को लेकर आ रहे हैं जो जल्दी कलर्स टीवी पर ही दस्तक देगा बता दे इस शो के लिए मेकर्स ने रजो फेम आक्टर राजबीर सिंग को कास्ट किया है इस शो का नाम फिलाल नीर्चा बताया जा रहा है और खबरे हैं ये शो सोशल इशू पर अधारत नई लव स्टोरी को लेकर आएगा बता दे इस शो में विभा छिपर भी नज़र आएंगी खत्रो के खिलाडी सीजन 13 खत्रो के खिलाडी का नया सीजन भी आने वाला है खबरे हैं शो जून के लास्ट या फिर चुलाई के फर्स्ट वीक में ओनियर होगा शो को लेकर कई स्टार्स के नाम पहले ही कनफर्म हो चुके हैं ये शो कलर्स टीवी का बड़ा शो है जो रात आट बजे टेलिकास्ट होगा यानि कि रोहित का ये शो नागन सिक्स को रिप्लेस कर सकता है खबरे हैं ये शो मई के महीने में टेलिकास्ट होगा शो हागन शो में आकरती शर्मा लीड रोल करती नसराइंगी वो इससे पहले कुल्फी कुमार बाजेवाला में काम कर चुकी है इस शो की कहानी तो बहनों पर अधारित है जो अपने रिष्टेदारों के रह्म करम पर पल रही है तो गाइस ये है वो चार शो जो जल्दी आपको कलर्स टिवी पर देखने के लिए मिल सकते हैं अपने में से किस शो को देखने के लिए है सबसे जाधा एक्साइटिट